गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स मित्रा कंपनी से आप सब का स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल पे अभी हम एक नए मशिन की जानकरी दे रहे हैं जिसका नाम है बुलेट तो बुलेट में हमारे पास जो है बहुत सारे मॉडल आते हैं इसमें आप देख सकते हूँ कि हमारे पास 550 mm का फैन है 616 mm का फैन है मतलब 22 और 24 इंच का फैन हमारे पास अविलेबल है इसके साथ हमारे स्प्रेयर में सिंगल फैन भी आता है और डबल फैन भी इसमें आ जाता है तो जो आपका 22 इंच वाला फैन है सिंच का अगर फैन होता है तो आपको 24 HP और उसके उपर वाले टैक्टर की जरुरूत पड़ती है तो जो हमारी ये बूलेट सीरीज है इसमें ऐसी क्या विशेश्टा है अभी हम इस वीडियो में उसकी चान करें लेंगे इस प्रेयर में अभी आप लोग देख रहे हो कि हमने ये सेमी सर्कुलर स्टक्चर दिया है ये जो स्टक्चर है ये हम ग्रेफ में यूज करते हैं लेकिन अगर आपके पास पोमो ग्रेनिट या अनार की खेती है तो उसके लिए हमें लीनियर स्टक्चर की जरुरूत पड़त है और उसके उपर हमारा जो बुलेट है वो माउंटेट होता है बुलेट सीरीज में जो है माउंटेट टाइप की सीरीज है तो इसमें हर एक टैक्टर के इसाफ से अलग-अलग प्लेट इस्तिमाल होती है अभी आप यहापर देख सकते हो कि एक प्लेट हमने टैक्टर के उ शाप्ट आता है तो उसका काम क्या होता है कि टेक्टर के PTO से पावर लेके पंप के PTO तक पावर पोर्शन उसके बाद हमने बुलेट सीरीज में 55 LPM का डाइफराम पंप दिया है यह continuous flow सारे नोजल को देता है तो इससे जो आपका flow निकलता है वो continuous flow निकलता है इसमें moving part कम होने की वज़े से इसमें maintenance भी कम आता है इसके बाद pump के उपर हमने एक pressure relief wall लगाया है जो 40 बार pressure के उपर open हो जाता है जैसे ही यह pressure relief bar open हो जाता है तो आपका जो pump है वो damage होने से बच जाता है bullet series में हमने hdp metal से बनाई हुई 200 लिटर की tank दी है hdp मतलब क्या होता है कि high density polyethylene से बनी हुई तो जो भी आप इस tank में chemical डालोगे उसकी chemical reaction इस tank के साथ नहीं होगी और आपका जो भी chemical रहेगा वो origin form में आपके plant तक ही जाएगा उसके बाद इस tank के ऊपर आपके जो भी environmental factor है उसका भी affect नहीं होगा और इसकी जो लाई पे वो भी ज्यादा रहेगी उसके बाद आप इसमें देख सकते हो water tube level दी है मतलब tank में कितना पानी है ये आप इसमें देख सकते हो उसके बाद यहाँ पे हमने एक basket mixture दिया है जो भी आपका powder form वाला chemical रहेगा आपको यहाँ पे डालना है उसके बाद यहाँ पे forcefully पानी आएगा और आपका chemical को dissolve करके नीचे चला जाएगा उसके बाद tank में हमने दो type के agitator दी है तो उस agitator से क्या होता है कि आपका जो भी chemical है वो continuous mixing होता रहता है अब भी हम जानकरी लेंगे bullet series के conveyor system की तो आप यह देख रहे हो यह है gear box तो इसमें दो forward और एक neutral gear आता है मतलब high, low और neutral high आपको जब आपकी canopy ज़्यादा dance रहेगी या फिर आपकी जो climatic condition है उसमें आपकी air velocity ज़्यादा आ रही है आपका coverage अच्छे तरे से नहीं हो रहा है तब आपको high gear पे चलाना है यह दोनों condition अगर आपकी plot में नहीं रहती तो आपको low gear पे इसको चलाना है जैसे ही आपका plot flowering में आ जाएगा आपको लग रहा है कि आप air output से आपका fruits और flower जो है वो नीचे गिर रहे है ऐसा अगर आपको लग रहा है तब आपको neutral gear में इसको चलाना है या आपको दूसरे crop में भी spray करना है तो आप उसको neutral gear में चला सकते हो अभी इसमें जो है दो type के conveyance system आते हैं एक होता है आपका single fan और दूसरी होते है double fan तो आभी हम single fan के बारे में जान करिए लेंगे तो single fan में आप देख सकते हो कि यहां से हवा हिता इसक करेगा उसके बाद यहां के यहां पे अंदर के side में आपके inlet avains आएंगे inletwinds का काम क्या होता है जो भी आगे से हवा सक हो रही है उसको equal करके main fan तक कोचाने का काम आपका inletwinds करेगा उसके बाद आपका main fan घुमेगा main fan घुमने के बाद आपकी हवा यहाँ पर आएगी जएसे हवा यहाँ पर आएगी अंदर के side में हमने counter fence दिये हैं रीकवरी प्लेट का यूज के आए इसको रीकवर करने का काम आपकी रीकवरी प्लेट करेगी अभी हम जानकरी लेंगे double fan के बारे में तो इसमें double fan में क्या होता है कि दो टाइप के fan होते हैं उसमें एक fan जो होता है वो clockwise गुमता है और दूसरा fan जो होता है वो anti-clockwise गुमता है तो दोनों fan जैसे गुमेंगे तो जो air रहेगी वो पीछे आएगी पीछे आने के बाद यहां हमने एक equalizer cone दिया है equalizer cone से हवा equal होके right और let में जाएगी bullet series में हमने nozzle दिये है तो nozzle में आप देख सकते हो कि एक side में हम 1.0 mm की digs डालते है और दूसरे side में जो digs होती हो हम ATR की डालते है तो ATR digs जो use होगी आपको dipping और जो PGR है उसके लिए use करनी है और regular जो digs है वो आपक को अपने regular spray के लिए इस्तिमाल करनी है उसके बाद इसमें हम हरे crop के नुसर दूसरे type के digs भी देते हमारे pass 0.8, 1.0, 1.2 mm की digs है जो अलग-अलग crop में हम use करते है बुलेट series में हमने दो type के filter दिये है एक जो है आप देख सकते हो इसको हम suction filter बोलते है suction filter जो होता है वो 50 मेंष तक के particle clean करता है उसके बाद जो दूसरा filter है लाइन फिल्टर बोलते है Line filter का काम क्या होता है कि जो भी particle बज गए section filter में से उसको clean करने का काम line filter करता है Line filter में हम 80 mesh तक के particle clean कर लेते ताकि आपके जो भी nozzle है वो blockage नहीं हो पाते Bullet series में आप extra tank attachment कर सकते हो आपके tractor की requirement नुसर और आपकी water hole limb के requirement नुसर यहाँ पर आपको extra tank attach करनी है उसके बाद यह knob अभी forward direction में है तो यह आपकी main tank का पानी activate है जैसे ही आप इसको backward direction में करोगे तो आपकी जो extra tank के वो activate हो जाएगी